क्या रोमन का करियर अब डाउन फॉल की तरफ जाने वाला है? अब ऐसी कौन सी चीज है जो रोमन को बचा सकती है तो गाइस जब से रोमन ट्राइबल चीफ बने उन्होंने बहुती कम फेर फाइट लड़ी है उन्होंने हर मैच में अपनी टीम का सहारा लिया है और हर मेन इवेंट में उन्होंने अपनी चैंपियनशिप को बचा लिया है जिसकी वजह से अब उनकी परसनेलिटी काफी ज्याथा बदल चुकी है और सारी ओडियंस अब उनको नापसंद करने लगी है या तो वो इस मैच में कोई बहुत बड़ी स्ट्रेजी बना कर आए या फिर वो अपनी टीम को और बढ़ा करें जिसमें वो और भी रैसलर को इंक्लिउट करें जिससे उनकी टीम और भी ज्यादा स्टॉंग हो सके या फिर उनको अब अपने करेक्टर में चेंज लाना ही पड़ेगा नहीं तो उनका करियर डाउन फॉल की तरफ जाने से कोई नहीं रोख सकता तो गाईज हम बात कर रहे हैं पुराने वाले रोमन रेंस की जिसमें वो सारी फाइट अकेले लड़ते थे कोई टीम का सहारा नहीं लेते थे और वो अकेले ही 10-15 रैसलरों के बराबर थे जबसे वो ट्राइबल चीफ बने हैं सभी रैसलर उन पर गुसा हैं उनको पसंद नहीं करते और इस करेंट सिचुएशन में जिसमें रोमन के सामने 3-3 दिगज रैसलर हैं तो ट्राइबल चीफ इस सिचुएशन को हैंडल नहीं कर सकता इस सिचुएशन को हैंडल कर सकता है पुराने वाला रोमन रेंस जिसने रसल मीनिया में ब्रॉक लैसनर, अंडर्टेकर और अकेले ही पूरी अथारटी को सम्हाल लिया था वो पुराने वाला रोमन रेंस इस सिचुएशन को समाल सकता है और इस बार कौडी रोड्स के दिमाग को मानना पड़ेगा क्योंकि उन्होंने ठीक रसल मीनिया से पहले सैमी जैन और केविन ओवैंस से मिसंडरस्टेंडिंग को दूर करवा दिया और उन दोनों को वापिस ले आए हैं और केविन और सैमी का भी एक ही मकसद है कि वो बलड लाइन को फिनिश कर दे तो अब या तो रोमन को टीम को बड़ा करना पड़ेगा किसी बड़े रैसलर को टीम में लाना पड़ेगा या उनको अपना पुराने वाला केरेक्टर अपन करके जरूर बताईएगा चैनल सब्सक्राइब कर लो ऐसी वीडियो उसके लिए धन्यवाद